नमस्कार, मैं Sudarshan Sukhani हूँ और आज 16 जनवरी 2023 सोमवार है। हम आज भी निफ्टी में कल का और अगले कुछ दिनों का रुख क्या बन सकता है उसकी बात करेंगे। अब बात क्या करें, निफ्टी बिल्कुल संकीर्ण दायरे में आ रहा आ गया है, जिसको हम अंग्रेजी में नैरो रेंज कहते हैं। अब पहले रेंज बना वो और छोटा हो गया, अब वो और छोटा हो गया है। निफ्टी वहाँ से निकलने का नाम ही नहीं ले रहा है। इसका ये मतलब नहीं है कि वहाँ से निकलेगा नहीं, इसका ये मतलब है कि कब निकलेगा और किस तरफ निकलेगा, वो Breakout करेगा या Breakdown करेगा, उसका अंदेशा अभी तक नहीं मिल रहा है। अब बाज़ार की स्थिति क्या है ये समझ लें। 17,800 में बार बार निफ्टी आकर वहाँ से धक्का खाकर ऊपर जाता है, तो हम 17,800 को एक अहम सपोर्ट मान लें। मैंने वो सपोर्ट है, उस सपोर्ट को अभी तक निफ्टी ने तोड़ा नहीं है, Intraday में कभी कभी तोड़ दिया, उस बात को छोड़ दीजिए। तो 17,800 के नीचे निफ्टी जाता है तो वो हमको एक संदेश देगा कि अब मैं इस रेंज से निकल कर नीचे जाने को तैयार हूँ। अभी तक किया नहीं है, अगर वो करेगा तो। दूसरी तरफ निफ्टी के जो हाइस थे ना रेंज के, वो नीचे सरकते जा रहे हैं। पहले 18,300, फिर अट्ठारह हज़ार दो सौ पचास, वहाँ पर स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है। फिर वो सरक कर हो गया 18,130। आज के लिए कल हमने बात की थी कि 17,800 और 18,130 का एक रेंज है। वो रेंज भी अब आज ऐसा लगता है Intraday चार्ट देखकर कि वो ऊपर की रेजिस्टेंस सरक कर अब नीचे आ गई, 18,050 पर हो गई। ये भी ठीक है कि थोड़ा सा जो सपोर्ट है वो ऊपर की तरफ आ गया है। तो अब हमारे पास 200 अंकों का एक रेंज है निफ्टी का, 17,850 और 18,050, ये 200 अंक है। 17,850 के नीचे निफ्टी सरकता है तो ये पहला संकेत होगा कि निफ्टी नीचे जाने को तैयार है। अगर बाउंस करता करता वो निफ्टी 18,050 पहुंच गया, जो कि आज का हाई था, और उसको तोड़कर ऊपर जाने लगा, तो ये हमारे लिए दूसरा सं, ये संकेत होगा कि निफ्टी अब इस रेंज से ताकत पाकर ऊपर जाने के लिए तैयार हो रहा है। इन 200 पॉइंटों के बीच में क्या होगा? कुछ नहीं होगा। आप Intraday ट्रेड कुछ भी कर लीजिए, मैं तो सोचता हूँ कि कॉइन का टॉस कर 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 लीजिए तो भी कोई बात नहीं है, या कोई रुख देख लीजिए Intraday में, वो आप घुस जाइए, थोड़ा बहुत मुनाफा ट्राई कीजिए लेने का। बड़ी मूव इन दो स्तरों के ऊपर नीचे होने, टूटने के बाद ही आएगी। अब ये थोड़ा सा फ्रस्ट्रेटिंग होता है कि हम देख रहे हैं मार्केट में कुछ हो नहीं रहा है, लेकिन ये मार्केट की जिम्मेवारी नहीं है कि वो हमको हर रोज़ कुछ ना कुछ पुरस्कार दे। ये उस ये इसलिए मार्केट नहीं है यहाँ पर कि मैं चूँकि एक ट्रेडर हूँ तो मार्केट मुझे पुरस्कृत पुरस्कृत करे नित्य दिन, ऐसा होता भी नहीं है, न हो सकता है। और मुझे करेगा तो बाकी लोगों को क्यों नहीं करेगा? अब सारे के सारे अगर पुरस्कृत होंगे तो देगा कौन उसको? इसलिए आप ये शॉर्ट में आप ये समझ लीजिए कि अगर फ्रस्ट्रेशन हो रहा है तो वो हो रहा है, मार्केट जो करेगा सो करेगा, उससे अपने मन में फ्रस्ट्रेशन करके कोई रिज़ल्ट नहीं निकलेगा, क्योंकि जब बाज़ार अपना रुख लेगा तभी हमको ट्रेड मिलेगा। अच्छा, ये तो बहुत ब्रीफ में एक बात हो गई। रेंज आपको मैंने बताई है, Intraday ट्रेड आप कुछ भी कर लीजिए। एक ट्रेड बनता है, वो मुझे मालूम नहीं है कितना कमाएगा, क्योंकि थ्योरेटिकली तो सब ठीक होता है पर प्रैक्टिकली ये मुनाफा नहीं होता है। बजट के बाद, बजट के बाद का स्ट्राइक ले लीजिए और वो बहुत महंगा मिलेगा। प्रॉब्लम दूसरा ये भी है, लेकिन बजट के बाद का स्ट्राइक आप ले लीजिए और अट्ठारह सत्रह हज़ार आठ सौ पचास का पुट खरीद लीजिए और अट्ठारह हज़ार पचास का कॉल खरीद लीजिए और फिर चुप बैठ जाइए। ये 200 अंकों का जो रेंज है ये टूटेगा ही टूटेगा और ये बजट के पहले ही टूट जाएगा और बजट के बाद तो निश्चित रूप से टूटेगा। किधर जाएगा हम उसका अंदेशा कर नहीं सकते। दोनों ले लीजिए। इसमें प्रॉब्लम क्या है ना कि ये कोई बहुत बड़ी, ये कोई ये रॉकेट साइंस नहीं है। ये बात में जो आपको मैं बता रहा हूँ या ये सारे व्यापारियों को, बड़े-बड़े ऑप्शन सेलर्स को भी मालूम है। इसलिए बजट के बाद का जो स्ट्राइक वीक है उसके दाम बहुत ऊँ-, मैंने चेक नहीं किया है पर उसके भाव बहुत ऊंचे हो गए होंगे। अभी आपको जोड़ घटाव करना पड़े कि क्या ये ट्रेड वर्थ है क्या लेने के लिए, वो that's a choice, कहना मुश्किल है, पर एक ट्रेड, संभावित ट्रेड ये है शॉर्ट टर्म ट्रेड्स के अलावा भी। चलिए, इस वीडियो के लिए देखने को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। प्लीज़ कमेंट्स देते रहिए। जय हिंद। Good evening, I am Sudarshan Sukhani and today is 16th January 2023, Monday. As usual, we will talk about the Nifty view for tomorrow and if possible for the next few days. Actually, there is no view. The Nifty is going in a narrow range and that range is becoming narrower and narrower. So what's the trader to do? Wait patiently. This range cannot last. You know, the range started as a very wide range. 17,800 was repeatedly tested, and from the initial stage itself, 17,800 was the low of that range, but the high was 18,300. Then that came down to 18,250. 2 days ago, it came down to 18,130. So then we had a range between eighteen thousand, I'm sorry, 18,130 on the upper side and 17,800 on the lower side. Today, looking at intraday charts, that range has squeezed even further. I think the first resistance is now at 18,050, today's high, and support is at 17,850, today's low. So we have a 200 point range. Inside this range, there is no trade. I mean, you can take some intraday trades. You can actually toss a, uh, toss a coin also and say, okay, I'm trading this, and take some profits, use some risk management. That's as good as anything else for this period. The big trade will come if the Nifty crosses 18,050 or if the Nifty goes below 17,850. I have no idea which one will happen.
Meanwhile, we don't get frustrated because it is not the market's responsibility to reward us. You know, the market is not responsible to say, oh, ho, Mr. X, Y, Z is doing his trading. I have to reward him every day, otherwise he will get angry. <laughs> Well, so be it. You get angry. But the market doesn't care for us. Does not. It, it consists of millions and millions of people collecting together, and it doesn't care for any one person, you or me or anyone <laughs> else. My point was that there is no sense in getting angry and frustrated at the market. This is what it is doing and we have to accept it. Now, I've already told you intraday you can do anything. These are the levels which I am watching. A breakout or a breakdown will give me a trade. trade. At least I hope it will give me a trade. But we have to take that trade even if it doesn't work out. There's a trade that is possible. Now, I'm not sure if this is worthwhile, but I'll just talk about it after the budget. The week that ends after the budget, not before. Because then the impact will come, the budget impact will also come in the options of that week, which is ending in, which will be in February and ends after the, you have to check up the exact date, after the budget is presented. You know, this 200 point range is going to break. It's going to break most probably in, in the near future. In case it doesn't break, it will certainly break after the budget. So the trade is, you buy a call of 18,050 and buy a put of eighteen thou-, 17,850 for that strike, for that week, the week after the budget. The problem is that this is not rocket science. Everyone, all option traders, all serious option traders know about it. So option premiums for that particular week have probably been jumped and j-, hiked significantly. So then it becomes a big problem. After paying so much premium, even if there's a breakout from the range, will it be profitable? I can't say. And I haven't checked the premiums, but every year, the week after the budget has significantly high premiums. That's the trade that's worth thinking about, not necessarily worth taking. You can think about it and just examine it at least. Thank you for watching this video. Please give your comments, as many as you can. Jai Hind.